आज की ये फिल्म एक सत्य घटना पर आधारित है। एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट जो अपना खुद का चैनल चलाती है, जिसे ज़्यादा लोग देखते भी नहीं हैं, उसे पता चलता है कि शेल्टर होम में लड़कियों के साथ दुष्कर्म होता है। अब वो इस केस को कवर करने में लग जाती है, लेकिन आखिर में क्या होगा? क्या वो सभी गुनहगारों को सजा दिला पाएगी या इसमें उसकी खुद की जान चली जाएगी? यही देखेंगे आज की कहानी में, जो है 2024 में रिलीज हुई crime thriller film Bhakshak, जो कि Muzaffarpur shelter home rape case पर आधारित है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कहानी शुरू होती है, हम सोनू नाम के एक आदमी को देखते हैं जो आधी रात में एक होटल के सामने रुकता है और अंदर जाता है, जहां एक आदमी एक लड़की के साथ जबरदस्ती कर रहा था। वो आदमी हंसते हुए कहता है कि ये लड़की मुझे कुछ करने ही नहीं दे रही, इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर इसके प्राइवेट पार्ट में डाल दिया। सोनू किसी को फोन लगाता है और उन्हें लड़की के बारे में बताता है, लेकिन रात के तीन बज गए थे, इसलिए कोई सोनू की मदद करने को तैयार ही नहीं था। इसलिए वो लोग उस लड़की को लेकर शमशान चले जाते हैं, क्योंकि उन लोगों ने लड़की को मार दिया था। शमशान में काम करने वाला वो आदमी काफी सवाल पूछने लगता है, इसलिए सोनू उसे समझा देता है कि ये लड़की बंसी साहू का सामान है, इसके बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए। इसके बाद हम मिलते हैं एक छोटे से जर्नलिस्ट से, वैशाली, जिसे आधी रात में किसी का फोन आता है और उसे फ्लाईओवर के पास मिलने के लिए कहता है। जब वो उस आदमी गुप्ता जी से मिलती है, वो उसे एक फाइल देता है जिसमें एक ऑडिट रिपोर्ट था। मुनव्वरपुर में लड़कियों के शेल्टर होम से खबर आई है कि वहाँ के लड़कियों के साथ दुष्कर्म होता है, उनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। लेकिन वैशाली डर के मारे फाइल उसे दे देती है और कहती है कि मैं कोई पुलिस नहीं हूँ। गुप्ता जी कहता है, अगर पुलिस कुछ एक्शन लेती तो मैं आपके पास क्यों आता? दो महीना हो गया रिपोर्ट बाहर आए हुए, पुलिस प्रशासन कुछ कर ही नहीं रहा। गुप्ता जी इस फाइल के बदले वैशाली से इक्यावन हजार मांगते हैं, लेकिन इतने पैसे तो उसके पास भी नहीं है। लेकिन रिक्वेस्ट करने पर वैशाली फाइल ले लेती है और फाइल को पढ़ने लगती है। हम देखते हैं कि वैशाली अपना खुद का एक छोटा सा चैनल चलाती है, कोशिश न्यूज, जो कुछ खास नहीं चलता। उसका कैमरामैन है भास्कर सिन्हा, जो उसे याद दिलाता है कि पिछले बार भी चीफ मिनिस्टर के बारे में ऐसे ही खबर सुनने को मिली थी, लेकिन वो खबर झूठा निकला। फिर वो अपना news reporting करती है और वैशाली अपने घर में अपने पति अरविंद के साथ रहती है, जो पोस्ट ऑफिस में काम करता है, और वो अपने पत्नी के छोटे चैनल को लेकर उसे ताना भी मारता है। लेकिन वैशाली बड़े चैनलों में काम नहीं करना चाहती थी, किसी के अंडर काम करके वो अपने बड़े मौके को गंवाना नहीं चाहती थी। अगले दिन वैशाली और भास्कर मुनव्वरपुर पहुंच जाते हैं और गर्ल्स शेल्टर होम की तरफ जा रहे थे। वो फोटो खींच रही थी, तभी वहां एक आदमी आ जाता है और उन दोनों को यहाँ से निकलने के लिए कहता है। वैशाली इसके बाद अरविंद की बहन के घर पहुंच जाती है, जो मुनव्वरपुर में ही रहते हैं, और वैशाली के नंदोई वैशाली के न्यूज चैनल को देख रहे थे, जिसमें भास्कर बेरोजगारी को लेकर एक news रिपोर्ट कर रहे थे। उसे देखकर वो आदमी बस हंसते ही जा रहा था। उसके बाद अरविंद की बहन और उसके पति वैशाली के शादीशुदा जिंदगी के बारे में उसे सवाल पूछने लगते हैं कि छह साल हो गया, अब बच्चा कब होगा।
वैशाली अपने काम का बहाना देती है, जिस पर अरविंद की बहन उसे और सुनाने लगती है। इसके बाद वो दोनों पहुँच जाते हैं चाइल्ड वेलफेयर कमेटी और मुनव्वरपुर के शेल्टर में हो रहे बच्चों के साथ ज़बरदस्ती के बारे में बताती है, लेकिन वो ऑफिसर कहते हैं कि यहाँ ऐसी कोई खबर हमें मिली ही नहीं है। वैशाली कहती है इस पर एक रिपोर्ट बना है, लेकिन आज तक इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ। लेकिन वो ऑफिसर बस इस बात को टालते ही रहता है, ये कहकर कि इन्वेस्टिगेशन होने के लिए बहुत सारा प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ता है, तब जाकर ये फ़ाइल मेरे पास आएगी और तब मैं कुछ कर पाऊँगा, फ़िलहाल नहीं। वो ये भी कहता है कि मैं भी दो बेटियों का बाप हूँ। वो भी चुप नहीं बैठना चाहता, लेकिन फॉर्मेलिटीज तो फॉर्मेलिटीज होती है जिन्हें पूरा करना होगा। वैशाली के पति अरविंद को मुनव्वरपुर से बंसी साहू का फोन आता है। रात में जब वैशाली अपने घर आती है तो अरविंद उसे बात करता है कि आखिर तुम कौन सा रिपोर्टिंग कर रही हो, मुझे किसी बंसी का फोन आया था, सुना है वो बहुत शैतान आदमी है, वो चाहता है कि वैशाली ये रिपोर्टिंग ना करे, लेकिन वो अपने पति की बात नहीं सुनती। अगले दिन गुप्ता जी से पता चलता है कि बंसी साहू अपना तीन न्यूज़पेपर चलाता है, उसकी पहुंच काफी ऊपर तक है, वो एक शेल्टर होम भी चलाता है और कई एनजीओ भी। वैशाली घबराने लगती है क्योंकि उसी आदमी का उसके पति को फोन आया था और जरूर उस आदमी को सरकार का समर्थन भी होगा और वो इतने बड़े आदमी के खिलाफ नहीं जा सकते। रात में वैशाली उस रिपोर्ट को पढ़ती है जिसे पढ़कर उसका भी दिल दहल गया था। वो अपने घर के बाहर एक गाड़ी को देखती है जो एक पार्टी का था। अगले दिन दोनों जाते हैं पटना के खुशी शेल्टर होम में और उस शेल्टर होम के मालिक से दोनों बात कर रहे होते हैं और वो बताते हैं कि जो फंड्स आते हैं सरकार की तरफ से उसी से सारा खर्चा चलता है और 18 साल से कम उम्र की लड़कियों को यहाँ रखा जाता है। दोनों ऑफिस में सोच रहे होते हैं कि आखिर वो लोग मदद किसकी लेंगे, क्योंकि किसी भी सरकारी ऑफिस में जाएंगे तो उनके पास तो ये रिपोर्ट फाइल दो महीनों से पड़ा ही होगा, उन्हें एक्शन लेना होता तो वो ले चुके होते। अब उनके पास सीधा बंसी साहू के पास जाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था। इसके बाद वैशाली news reporting में मुनव्वर के शेल्टर होम के बारे में बात करती है और बताती है कि उसी शेल्टर होम से लड़कियों के ऊपर होने वाले दुष्कर्म की खबर भी आई है। इस पर ऑडिट रिपोर्ट भी बना है, लेकिन आज तक कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ। दोनों जब बंसल साहू से मिलने के लिए जाते हैं जो काफी पहुंचा हुआ आदमी है, वो वैशाली से कहता है कि आप तो मेरे पीछे ही पड़ गई हैं। उसे पता है कि दोनों चाइल्ड वेलफेयर कमेटी गए थे और उसी के बाद बंसी ने वैशाली के पति अरविंद को फोन भी किया था और उसे ये भी पता है कि अरविंद पोस्ट ऑफिस में काम करता है। वो वैशाली के चैनल का मजाक भी उड़ाता है कि आपका चैनल तो कोई देखता भी नहीं है, आप क्यों हमारे पीछे पड़ी हैं, पत्रकार तो हम भी हैं, अगर आपके बारे में कुछ भी छाप दें अपने न्यूज़पेपर में तो आप मुंह दिखाने लायक नहीं रहेंगी। इतना ही नहीं, वो इनडायरेक्टली वैशाली के परिवार को मारने की धमकी भी देता है और कहता है मेरा नाम बंसी है, इसका मतलब ये नहीं कि कोई भी बजा के चला जाए। उसी रात वैशाली भास्कर को उसके घर पहुंचाकर जब अपने घर जा रही थी तो एक गाड़ी उसे फॉलो करने लगती है, लेकिन वो किसी तरह अपने घर पहुंच जाती है और देर रात आने को लेकर अरविंद वैशाली को बहुत डांटता है, कहता है कि मैं इतना कमा लेता हूँ और तुम्हें ऐसा फालतू की काम करने की जरूरत नहीं है। वैशाली भड़क जाती है, कहती है मेरा काम फालतू नहीं है। तो वो उसे बताती है कि बंसी साहू शेल्टर होम की लड़कियों के साथ दुष्कर्म कर रहा है, लेकिन अरविंद को इस सबसे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये प्रॉब्लम उसके घर का तो नहीं है। वैशाली उसे साफ साफ कह देती है कि मैं चुप नहीं बैठूंगी, तुम इंतजार करते रहो कि ये प्रॉब्लम तुम्हारे घर तक कब पहुंचेगा, मैं नहीं रुकूंगी। और तुम्हारा परिवार मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है बच्चा पैदा करने के लिए? अगर तुम्हें यही चाहिए तो किसी और से पैदा करवा लो, मुझे छोड़ दो। वैशाली और भास्कर पहुंचते हैं समस्तीपुर के शेल्टर होम में, जहां मुनव्वरपुर वाले शेल्टर होम से किसी भी लड़की को यहाँ नहीं भेजा गया। वो आदमी कहता है आपको दरभंगा वाले शेल्टर होम में एक बार जाकर चेक कर लेना चाहिए। अगले दिन जब वो लोग सुबह सुबह दरभंगा पहुंचते हैं तो शेल्टर होम का मालिक वहां नहीं था और नौकर उन दोनों को वहां से जाने के लिए कहता है। भास्कर थक गया था और कहता है कि आप इस खबर को किसी बड़े न्यूज़ चैनल को दे दीजिए, कम से कम ये आवाज़ सरकार तक तो पहुंच जाएगी। फिर वो लोग पहुंचते हैं मधुबनी, जहां के शेल्टर होम में उन्हें सुधा नाम की लड़की मिलती है, जो पहले मुनव्वरपुर शेल्टर होम में खाना बनाया करती थी और अब वो यहाँ खाना बनाती है। अकेले में बात करते वक्त दोनों सुधा से पूछते हैं कि सुना है कि मुनव्वरपुर के शेल्टर में लड़कियों के साथ गलत काम होता है, तुमने कुछ देखा है क्या? लेकिन सुधा डर के मारे कुछ बोल ही नहीं रही थी। जब वो लोग जाने लगते हैं तो सुधा याद करती है उन दिनों को जब मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में वो रहती थी और वो दोनों से कहती है रुकने के लिए और पूछती है मेरा नाम बाहर तो नहीं आएगा। इसके बाद वो बताने लगती है कि दिसंबर 2016 में वो मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में गई थी। वहाँ उसे नौकरी मिल गई थी खाना बनाने का। वहाँ के मालिक बंसी साहू थे। वहाँ वो सबसे पहले सोनू से मिलती है। सोनू उस शेल्टर होम का सारा काम देखता था। सोनू सुधा को एक औरत से मिलाता है जो वहाँ की वार्डन थी। वो सुधा को ऊपर से नीचे तक अच्छे से देखती है और उसे उसका नाम पूछती है। उसके बाद वो उसके कमरे तक ले जाती है जो कि एक छोटा सा कमरा था और उस छोटे से कमरे में बहुत सारी लड़कियां रहती थी। उस कमरे में एक भी खिड़की नहीं थी। वो औरत सभी लड़कियों से कहती है, आज ये नई लड़की सुधा तुम लोगों के लिए खाना बनाएगी। एक दिन सुधा से मिलने के लिए एक लड़की आती है और कहती है, यहाँ से जितना जल्दी हो सके भाग जा, यहाँ के लोग अच्छे नहीं हैं। तभी वहाँ पर वार्डन आ जाती है और लड़की वहाँ से चली जाती है। रात में जब सुधा की नींद खुलती है, वो बाहर से आवाजें सुन रही थी। वो देखती है कि सोनू और कुछ लोग एक लड़की जो बेहोश थी उसे ले जाते हैं और एक लड़की को बोरे के अंदर भर कर ले जा रहे थे। ये सब कुछ देखकर सुधा बहुत डर गई थी और लड़कियों के कमरे में जाती है तो देखती है कि वार्डन लड़कियों के साथ गलत काम कर रही थी। दूसरे कमरे में वही चाइल्ड वेलफेयर वाला आदमी था जिससे वैशाली मिलने के लिए गई थी। उसके बिस्तर पर भी एक लड़की थी। ये सब कुछ देखकर सुधा बहुत डर गई थी। फिर एक लड़की आकर उसे समझाती है, मैंने तुम्हें कहा था यहाँ से चली जाओ। वो लड़की अपने पैरों में सिगरेट के जले हुए निशान दिखाती है, कहती है आज दो लड़कियों को लेकर गए हैं, कल मुझे लेकर गए थे और ये सब हुआ मेरे साथ, तुम्हारे साथ भी यही होगा। अगले दिन बंसी साहू शेल्टर पहुंच जाते हैं और उनकी नजर जाती है सुधा पर, जो अभी अभी नहा के निकलती है। सुधा अंदर में सभी लड़कियों को खाना खिला रही थी तो वही बंसी और तीन चार लोग मिलकर लड़कियों के साथ होने वाले गलत काम को लेकर हंसी मजाक करते रहते हैं। उसके बाद सुधा एक दूसरे कमरे में जाती है तो वहाँ पार्टी चल रही थी। कुछ लड़कियों को उनके इच्छा के विरुद्ध उनके साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा था।
सुधा के साथ भी वही होता है, उसे अच्छा नहीं लग रहा था। वो तुरंत अपने कमरे में आ जाती है और झोले में अपना कपड़ा भरती है और वहाँ से भाग निकलती है और इस तरह से वो उस नरक से भाग पाई। सुधा की कहानी सुनने के बाद भास्कर कहता है कि सुधा को सामने आकर कहना चाहिए था, आवाज उठानी चाहिए थी। वैशाली कहती है, गलती सुधा की नहीं है, हमारे समाज ने ऐसी लड़कियों को अपंग बना दिया है। लेकिन वैशाली चुप नहीं बैठने वाली, वो बच्चियों को इंसाफ दिला के रहेगी। अरविंद को उसकी बहन समझा रही होती है कि बंसी साहू अच्छा आदमी नहीं है, अपनी पत्नी को समझाओ। वो लोग वैशाली के बारे में बात कर ही रहे थे कि वहाँ वैशाली पहुँच जाती है और कहती है कि वो अब नहीं रुकेगी जब तक बंसी साहू फांसी में ना लटक जाए। अरविंद के जीजा कहते हैं कि अगर इतना ही इंसाफ का शौक है तो फिर कोर्ट जाइए, केस लड़िए। पर वैशाली उसे ही सुनाती है कि आप तो वकील हैं, क्या आप ये केस लड़ेंगे? जिस पर वो बस वैशाली का चेहरा ही देखते रह जाता है। फिर बंसी साहू को खबर मिलती है कि किसी ने पटना के हाई कोर्ट में पीआईएल फाइल कर दिया है और जिसने भी ये पीआईएल फाइल किया है वो चाहता है कि इस शेल्टर होम को अच्छे से इंस्पेक्ट किया जाए। बंसी काफी गुस्सा हो जाता है और सोचता है कि ऐसा कौन कर सकता है। वो लोग बात कर ही रहे होते हैं और उन्हें समझ आ जाता है कि वो रिपोर्टर वैशाली होगी। बंसी और उसके आदमी तुरंत पटना पहुंचते हैं और एक पार्टी के अध्यक्ष मिस्टर बृजमोहन सिंह से मिलते हैं, जो भी उन लड़कियों पर होने वाले अत्याचार में शामिल था। बंसी उसे कहता है कि अगर मैं डूबूंगा तो आपको भी साथ लेकर डूबूंगा। बृजमोहन कहता है कि मैं सब कुछ मैनेज कर दूंगा, वैसे भी वैशाली को जानता ही कौन है, चाइल्ड वेलफेयर वाला आदमी। वो कुछ कहने लगता है कि वैशाली को छोटा समझकर उसे कम ना समझे, तो बृजमोहन उससे झगड़ा करने लगता है। बंसी वैशाली को मार देना चाहता है, लेकिन बृजमोहन उसे समझाता है कि वो मीडिया से है, अगर उसे खरोच भी आई तो पूरी मीडिया फ्रेटर्निटी तुम्हारे खिलाफ हो जाएगी। बंसी कहता है वैशाली रिपोर्टर है इसलिए तो वो खुद को रोका हुआ है, वरना वैशाली की लाश रेलवे पटरी पर होती। वैशाली भास्कर के साथ मिलकर सोचती है कि उन्हें वायरल होना पड़ेगा, इसके अलावा कोई और चारा नहीं है, जितना हो सके लोगों तक पहुंचना होगा। वैशाली ये भी डिसाइड करती है कि वो हर दिन आधा घंटा के लिए लाइव रिपोर्टिंग करेगी, जिसमें वो मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में होने वाले अत्याचारों पर रिपोर्टिंग करेगी। शेल्टर होम में लड़कियों को एक टैबलेट दिया जाता है। दूसरी तरफ दो लड़कियों को बंसी के पास लाया जाता है और वो लड़कियों पर हुक्म जताता है, कहता है मैं जो भी कहूंगा वही करना होगा। सोनू को पता नहीं चल रहा था कि आखिर वो कौन सा वकील है जिसने पीआईएल फाइल किया। बंसी गुस्सा हो जाता है, लेकिन सोनू को वैशाली के नंदोई पर शक था, जो भी वकील है। अब बंसी अपना गुस्सा उन दोनों लड़कियों पर निकालता है। पीआईएल फाइल करने के वजह से अरविंद के जीजा को बहुत पीटा जाता है। वैशाली तुरंत हॉस्पिटल पहुंचती है तो अरविंद की दीदी बताती है कि उसके पति का सिर फाड़ दिया गया, बहुत खून बह रहा है। वैशाली तुरंत पुलिस स्टेशन जाती है बंसी साहू के खिलाफ कंप्लेंट लिखवाने, लेकिन पुलिस बस यहाँ वहाँ की बातें करते हैं और जब वो कंप्लेंट लिखने के लिए मान भी लेते हैं, ये कहते हैं कि हम किसी का नाम नहीं लिखेंगे, मतलब कि सब बिके हुए हैं। वैशाली को बाद में पता चलता है कि अरविंद के जीजा उन्होंने तो कोई पीआईएल फाइल किया ही नहीं था। अब जब उन्होंने फाइल नहीं किया तो उसे पीटा क्यों गया और किसने फाइल किया होगा। वो वैशाली को समझाते हैं कि हम चुप रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम बेवकूफ़ हैं, फैमिली वाले लोग हैं, नहीं चाहते हैं कोई लफड़े में पड़े।
आज सिर फोड़ा है, कल पता नहीं गला दबा देंगे, पुलिस तो कुछ करेगी नहीं। अरविंद अपनी पत्नी के ईमानदारी और उसके डेडिकेशन को समझ गया था, इसीलिए अब वो वैशाली को सपोर्ट करने लगता है और वैशाली अपने पति को गले लगा लेती है। अरविंद मोबाइल से रिकॉर्ड करता है और वैशाली रिपोर्टिंग करती है और कहती है कि मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में जो कुछ भी हो रहा है उस पर कोई आवाज नहीं उठा रहा, वो पहली है जो आवाज उठा रही है। और पटना हाई कोर्ट के लॉयर ने पीआईएल फाइल की है, जिस वजह से बंसी साहू के लोगों ने उस वकील पर हमला भी किया। पुलिस कंप्लेंट लिखने से मना करती है। इस वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड किया जाता है, लेकिन सिर्फ 400 व्यूज आए थे। भास्कर भी यही सोच रहा था कि आखिर पीआईएल फाइल किसने किया होगा, लेकिन ये तो वैशाली को भी नहीं पता, पर उसे अपने नंदोई को लेकर काफी बुरा लगता है। भास्कर कहता है एक तरह से अच्छा ही हुआ, वो हमेशा आपके चीजों पर टांग लड़ाता था, इसलिए उसकी टांग ही टूट गई। वैशाली भी मुस्कुराती है। भास्कर उसे अखबार में दिखाता है कि पंजाब के एक आईपीएस ऑफिसर एसएसपी जसमीत कौर वो मुनव्वरपुर के इतिहास में पहली लेडी एसपी बनी है। अगले दिन वैशाली चली जाती है जसमीत से मिलने, जो वैशाली को जानती है क्योंकि उसने वैशाली के वीडियो को देखा है। जसमीत पूछती है कि उस दिन ड्यूटी पर कौन था जिसने तुम्हारा कंप्लेन नहीं लिखा। वैशाली कहती है उसका नाम प्रभात कुमार था। जसमीत तुरंत कॉल करके प्रभात का कल का ड्यूटी कैंसिल करके उसे मिलने के लिए बुलाती है। फिर वो उसे शेल्टर होम के बारे में पूछती है तो वो लोग बताने लगते हैं कि मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में लड़कियों के साथ दुष्कर्म हो रहा है। जसमीत कहती है हो सकता है ये रिपोर्ट भी गलत हो, शायद इसलिए कोई मीडिया हाउस इसे रिपोर्ट नहीं कर रही। वैशाली कहती है वो बस इतना चाहती है कि जब रिपोर्ट बना है तो इसका इन्वेस्टिगेशन हो और कोई है जिन्होंने पीआईएल फाइल भी किया है। जसमीत कहती है कि वो अपने सुपीरियर से इस बारे में बात करेगी। शेल्टर होम में पुलिस पहुंच जाती है और सोनू को अरेस्ट करने के लिए वो लोग आगे बढ़ते हैं, लेकिन बंसी वहां पहुंच जाता है और किसी को अंदर जाने नहीं देता। भास्कर के सामने गुप्ता जी बताते हैं कि उन्होंने ही पीआईएल फाइल किया था क्योंकि और तो किसी में दम है ही नहीं। जसमीत जाकर कमिश्नर को ये रिपोर्ट दिखाती है और बताती है कि शेल्टर होम में जो कुछ भी हो रहा है दो महीने से इसका इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ। लेकिन कमिश्नर जसमीत को थोड़ा संभल कर चलने के लिए कहते हैं, नहीं तो उसके कंधे पर लगा हुआ सितारा वो खो देगी। जसमीत वैशाली से मिलती है और उसे बताती है कि सोनू को पकड़ने के लिए पुलिस गई थी, लेकिन बंसी ने उन्हें अंदर जाने दिया ही नहीं। और वो वैशाली को ये भी समझाती है कि अगर ये रिपोर्ट गवर्नमेंट के पास दो साल से है और कुछ भी नहीं हुआ तो तुम समझ ही सकती हो कि बंसी साहू की पहुंच कहाँ तक है। लेकिन उसे यकीन है कि वैशाली कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेगी। वैशाली भास्कर से बात कर रही थी और कहती है कि आपको थोड़ा एक्टिंग करना पड़ेगा। वो जन अधिकार पार्टी के ऑफिस में वो पहुंच जाता है और वो कहता है कि उसे ब्रिज मोहन से बात करना है। वो ब्रिज मोहन को बता देता है कि वैशाली के साथ वो एक चैनल चलाता है, लेकिन वो वैशाली के बारे में कहने लगता है कि उसके पास आपके खिलाफ सारा सबूत है कि आप शेल्टर होम में क्या करते हैं। लेकिन भास्कर नाटक करते हुए कहता है कि आप तो मुझे अच्छे इंसान लगते हैं, लेकिन वो चाइल्ड वेलफेयर वाला मिथिलेश आपके खिलाफ कहता है। वो बोलता है कि आप भी मजे लेने के लिए वहां चले जाते हैं। ब्रिजमोहन उसे पूछता है कि तुम शुभ चिंतक बनकर यहाँ क्यों आए हो। भास्कर कहता है मेरी माँ बीमार है, मुझे कुछ मदद मिल जाती तो अच्छा होता।
बृजमोहन पैसे निकालकर उसे देता है और कहता है, कुछ और इन्फॉर्मेशन हाथ लगे तो मुझे बोलना। अगले दिन से वैशाली अपने इस स्पेशल प्रोग्राम का नाम रख देती है Bhakshak, और वो उन सारी चीजों के बारे में बात करती है जो उसके साथ हो रहा है। वो बताती है कि यहाँ की एसएसपी जसमीत उसकी मदद नहीं कर पा रही और पुलिस सोनू को पकड़ने के लिए गए थे, लेकिन वो अरेस्ट नहीं हुआ और बंसी साहू ने पुलिस को वहां से भगा दिया। आखिर ऐसा क्या हो रहा है शेल्टर होम में कि बंसी साहू पुलिस को अंदर जाने नहीं दे रहे हैं। गुप्ता जी पहुंच जाते हैं अपने बाकी का पैसा लेने, लेकिन वैशाली कहती है दो दिन के बाद वो दे देगी। गुप्ता जी फ्री में एक और न्यूज देते हैं कि सीतामढ़ी स्पेशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के ऑफिसर सत्यजीत दुबे की हत्या हो गई है चार दिन पहले, और ये कोई scholarship स्कैम करने वाले लोगों ने किया है। बंसी साहू अपने अकाउंटेंट से मिलते हैं और उसे कहते हैं कि रिपोर्ट में थोड़ा छोटा नंबर दिखाइए ताकि लोगों को शक ना हो। अकाउंटेंट कुछ कहने लगता है तो बंसी कहता है पहले पान थूक कर आइए। उसके बाद उसे बृजमोहन का फोन आता है और बता देता है कि मिथिलेश उन लोगों को धोखा दे रहा है और मिथिलेश ने सब कुछ वैशाली को बता दिया है और यही वो पब्लिक को बता देगी अपने न्यूज में, इसलिए वो लोग मिथिलेश को मारने लगते हैं। वैशाली अपने news reporting में सीतामढ़ी में जो ऑफिसर की डेथ हुई है उसके बारे में बात करती है जो बंसी और बाकी सुन रहे थे। वैशाली ये भी कहती है कि इस हत्या के पीछे scholarship स्कैम जो करते हैं उनका हाथ है, लेकिन चार दिन में एक भी गिरफ्तारी नहीं हुई और वैसे भी गिरफ्तारी होगी कैसे, नहीं तो उनकी पोल जो खुल जाएगी। वैशाली ये भी कहती है कि मरे हुए ऑफिसर का नाम सत्यजीत दुबे है, वो एक ऑनेस्ट आदमी थे, शेल्टर में जो हो रहा है उसके बारे में वो जानते थे और गवर्नमेंट पर वो प्रेशर बना रहे थे। और वो खाली कागज दिखाकर कहती है कि इस कागज में मुनव्वरपुर के शेल्टर होम में जो हो रहा है उसका पूरा काला चिट्ठा है। बृजमोहन को चीफ मिनिस्टर का कॉल आता है और उसकी पत्नी रजनी जो भी पार्टी के अध्यक्ष है वो चीफ मिनिस्टर से बात करती है और बात होने के बाद रजनी कहती है कि सीएम ने कंप्लेन फाइल करने के लिए कहा है। फिर फाइल हो जाने के बाद जसमीत वैशाली को कॉल करती है और कहती है कि एक बार ऊपर से ऑर्डर आ जाए तो हम लड़कियों को बाहर निकाल सकते हैं और उसके बाद जो करना है वो महिला पुलिस थाना और चाइल्ड वेलफेयर एसोसिएशन ही करेगा। लड़कियों की गवाही ली जाएगी और अगर कुछ भी गलत निकलता है तो फिर इन्वेस्टिगेशन शुरू होगा। वैशाली कहती है कि कौन सा चाइल्ड वेलफेयर, वही जहां पर मिथिलेश जैसा आदमी काम करता है। जसमीत कहती है हमारी यही सिस्टम है, ये ऐसे ही चलता है, एक हाथ से हमें ये पावर देता है, दूसरे हाथ से पावर छीन लेता है। फिलहाल हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है और कोर्ट को एविडेंस चाहिए होगा। बंसी मिथिलेश से कहता है कि अगर वो फंसा तो वो सबको लेकर फंसेगा। मिथिलेश उसे रिक्वेस्ट करता है कि उसकी दो लड़कियां हैं इसलिए उसे छोड़ देने। बंसी सभी से कहता है जिसको भी निकलना है निकल जाओ। मिथिलेश मौका देखते ही निकल जाता है। वैशाली सुधा की मदद मांगती है लेकिन सुधा मना करती है, कहती है कि वो लोग अच्छे नहीं हैं, उनके साथ ना दुश्मनी अच्छी है ना दोस्ती।
वैशाली पूछती है, उन लड़कियों का क्या? सुधा कहती है कि उसे कोई मतलब नहीं है। वैशाली उसे समझाती है कि तुम्हें क्या लगता है, मेरे पास कोई मौका नहीं था, मैं आराम की जिंदगी जी सकती थी, मुझे क्यों पड़ी है ये जानने में कि दूसरों के घर में क्या हो रहा है, वो लोग जिए या मरे मुझे क्या। वो सुधा से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे जैसा सोचने लगी तो मैं कभी सो नहीं पाऊंगी। वो सुधा को समझाती है कि उन लड़कियों का अपना कोई नहीं है। कभी कभी एक ऐसा समय आता है जब बिना कुछ सोचे काम कर देना चाहिए, खासकर तब जब आप किसी का जीवन बचा सकें। इसके बाद सुधा सच बताने के लिए तैयार हो जाती है। कैमरे के सामने आकर वो कह देती है मुनव्वरपुर के शेल्टर में लड़कियों के साथ क्या क्या होता है। बंसी साहू और कुछ आदमी वहाँ की वार्डन मिलकर लड़कियों के साथ दुष्कर्म करते हैं और कुछ लड़कियां गर्भवती अगर हो जाती हैं तो उन्हें मार दिया जाता है। अगले दिन जसमीत पुलिस फोर्स को लेकर मुनव्वरपुर शेल्टर होम पहुंच जाती है और और अंदर उस कमरे में चली जाती है जहां बिना कोई खिड़की वाला कमरा था, जहां सभी लड़कियां रहती हैं। वो वार्डन को अरेस्ट कर लेती है और सभी लड़कियों को बाहर निकालती है। वैशाली भी वहां पहुंचकर रिपोर्टिंग करने लगती है बाकी रिपोर्टर्स के साथ। फिर आखिर में बंसी साहू, सोनू और बाकियों को भी अरेस्ट कर लिया जाता है। अब अगले दिन रिपोर्टिंग करते समय वैशाली कह रही होती है कि सब कुछ खत्म हो गया, पर इसका फायदा क्या हुआ? आज मुनव्वरपुर में हुआ है, कल कहीं और होगा। आप लोग अपनी सिंपैथी दिखाएंगे ट्विटर पर, फेसबुक पर, चाहे कुछ भी हो जाए किसी को ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। वो लोगों को जागने के लिए कहती है और उन्हें ये भी बताती है कि मुनव्वरपुर में जो कुछ भी हुआ ये तो उन छोटी लड़कियों को भी समझ नहीं आ रहा होगा कि उनके साथ हो क्या रहा है। वो लोग अनाथ थे। वो लोगों से सवाल पूछती है कि आप खुद को इंसानों में गिनते हैं या खुद को Bhakshak मान चुके हैं। और इसी के साथ 2024 में रिलीज हुई Bhakshak यहीं खत्म होती है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.